एक चपरासी का बच्चा भी बिहार में सरकारी विद्यालय में जाना पसंद नहीं करता है। बिहार के एक पीढ़ी को बर्बाद कर दिया nitish kumar ने, शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद करके।
भाजपा नेता नित्यानंद राय ने कहा था कि अगर बिहार में राजद की सरकार बनेगी तो 300 आतंकवादी बिहार में शरण लेंगे। क्या कहेंगे इसके बारे में? बिहार में विधानसभा चुनाव का आगाज हो चुका है। हम इस समय समस्तीपुर में हैं। समस्तीपुर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर की धरती रही है। ऐसा कहा जाता है कि कर्पूरी ठाकुर जी के जाने के बाद lalu yadav जो राजद सुप्रीमो हैं, उन्होंने उनके विचारधारा को बिहार के साथ साथ पूरे देश में आगे बढ़ाया है। हमारे साथ अख्तरुल इस्लाम शाहीन जी हैं, दस साल से राजद के विधायक हैं। अब की बार फिर राजद के सिंबल पर फिर समस्तीपुर विधानसभा से मैदान में हैं। हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि सबसे बड़ा मुद्दा, सबसे बड़ी समस्या क्या रही थी उस समय और अभी वर्तमान में Tejashwi Yadav जिस जिस मैनिफेस्टो की बात कर रहे हैं, क्या Tejashwi Yadav उस पर आगे बढ़ा पाएंगे सरकार बनने के बाद या नहीं? हम इसी बात को और आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
सर, यहाँ पे समस्तीपुर में जब आप 10 साल पहले विधायक बने थे तो क्या समस्या रही थी उस समय?
ये हमारे क्षेत्र में ये जननायक कर्पूरी ठाकुर और मुख्यमंत्री का सरजमीन रहा है और उन्हीं की विचारधारा से हम लोग हैं, उन्हीं की विचारधारा से हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद जी हैं और छात्र जीवन से ही उन्हीं से हम लोग प्रेरित होकर उनसे प्रेरणा लेकर के हम लोग भी समाज सेवा में और राजनीति में कदम रखा और यहाँ आए तो बहुत तरह की समस्याएं थी और जैसे कि सड़कों का कमी था, शिक्षा का भी कमी था और भी कई कई समस्याएं हमारे क्षेत्र में थी जिसको हम लोगों ने निदान करने का कोशिश किया है। ख़ास तौर से पूरे यहाँ मतलब हमारे विधानसभा क्षेत्र में लगभग हर पंचायत में हम लोगों ने लगभग 10 करोड़ की लागत से तमाम सड़कों को जोड़ने का काम किया। हर टोला, हर गांव को मुख्य सड़क से जोड़ने का काम किया। हर पंचायत में जो हमारे यहाँ वो विद्यालय होता है उसको उत्क्रमित कर इंटर स्कूल की जो होता है, इंटर कॉलेज के हैं, उसको इंटर कॉलेज कराने का काम किया। थक प्रयास करने के बाद आज हमारे विधानसभा में कोई ऐसा पंचायत नहीं है जहाँ पर हम लोग टेंथ और ट्वेल्थ तक की पढ़ाई की व्यवस्था नहीं कर पाए हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारी समस्याएं हैं क्योंकि nitish kumar जी का पंद्रह साल से शासन है और पंद्रह साल के शासन में जो मूलभूत आवश्यकताएं थी हमारे क्षेत्र के लिए, हमारे बिहार के लिए, हमारे समस्तीपुर के लिए, वो सरकार ने नीतिगत तौर पर उन समस्याओं का ढंग से निराकरण नहीं किया, जिसकी वजह से आज बहुत बदहाल स्थिति में बिहार है। आज पंद्रह साल का शासन विकास के नाम पर nitish kumar जी आए थे कि मैं विकास करूंगा, विकास करूंगा, और पंद्रह साल का शासन है। आज भी पूरे भारतवर्ष में सबसे पिछड़ा हुआ राज्य बिहार ही है।
तमाम पैरामीटर पे, जितना भी विकास का पैरामीटर होता है, तमाम मानकों पे बिहार सबसे पिछड़ा हुआ है। और हम ही नहीं कहते, हम विपक्ष में होने के नाते नहीं कहते, भारत सरकार का जो आंकड़ा है, जो नीति आयोग कहता है, तमाम संस्थाएं कहती है, शिक्षा के क्षेत्र में पूरे देश में सबसे पिछड़ा हुआ है। यहाँ प्राथमिक विद्यालय से लेकर के हायर एजुकेशन तक कहीं भी एक सब्जेक्ट की एक घंटे की पढ़ाई नहीं है। एक चपरासी का बच्चा भी बिहार में सरकारी विद्यालय में जाना पसंद नहीं करता है। और, और पूरे देश में सबसे ज़्यादा प्राइवेट स्कूल या प्राइवेट कोचिंग कहीं है तो मुझे लगता है कि बिहार में है, क्योंकि यहाँ नब्बे पंचानवे प्रतिशत लोग उसी प्राइवेट स्कूल में जा कर के शिक्षा लेते हैं और उसी जगह प्राइवेट कोचिंग में जाना पड़ता है। और बिहार के एक पीढ़ी को बर्बाद कर दिया nitish kumar ने, शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद करके। जिस और, और जो गरीब गुरबा थे उनको रोज़गार देने के लिए भी कोई ऐसी व्यवस्था नहीं किया। पंद्रह साल में एक उद्योग कल कारखाना नहीं लगा सके। तीन सौ रुपया चार सौ रुपया कमाने के लिए बिहार के लोगों को दूसरे प्रदेश जाना पड़ता है और अपमानजनक ज़िंदगी जीना पड़ता है। अपनी पत्नी, अपने बच्चे, अपने माता पिता को छोड़ करके जाना पड़ता है, क्योंकि पंद्रह साल में एक भी नहीं। समस्तीपुर में जूट मिल था वो ख़त्म, यहाँ पर शुगर मिल था वो ख़त्म, एक चीनी मिल बगल में था समस्तीपुर में, उसको nitish kumar जी ने बेच दिया, बेचने का काम किया, वो भी किसी उद्योगपति को दे दिया। आज तक उस जगह पे कोई वैकल्पिक दूसरा उद्योग भी नहीं लगा है। तमाम क्षेत्रों में स्वास्थ्य के मामले में भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा और नीति आयोग भी कहता है कि बिहार के जैसा बदहाल स्वास्थ्य सुविधा मतलब कहीं नहीं है। रोज़गार देने के मामले में भी बिहार सबसे पिछड़ा हुआ है। आप देखेंगे कि राष्ट्रीय स्तर पे तेईस परसेंट बेरोज़गारी है तो बिहार में सैंतालीस प्रतिशत बेरोज़गारी है। और ये गंभीर समस्या पैदा हो गई है बिहार में। कितनी भी बड़ी डिग्री लेकर के आप पूरी दुनिया से शिक्षित होकर के आइए, आप पीएचडी करके आइए, डॉक्टरेट करके आइए, एमटेक बीटेक करके आइए, कोई भी मास्टर डिग्री लेकर के आइए, आपको चपरासी की नौकरी की भी व्यवस्था यहाँ नहीं है। अभी विधानसभा में चपरासी की दो दो सौ की वैकेंसी निकली थी। उस दो सौ की वैकेंसी में जितने भी डॉक्टरेट किए हुए, पीएचडी किए हुए और एमटेक किए हुए, मास्टर डिग्री किए हुए पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों ने अब चपरासी के लिए लाइन लगा रखा था और उनको चपरासी की भी नौकरी नहीं मिली। इसलिए जनता में बहुत बड़े पैमाने पर इस पंद्रह साल के कुशासन के खिलाफ आक्रोश है। कानून व्यवस्था बिल्कुल ख़त्म है। लालू जी के जिस शासन को जंगल राज की इन लोगों ने संज्ञा दी थी, उस समय साल में अस्सी हज़ार लगभग आपराधिक घटनाएं हुआ करती थी, कभी पचासी हज़ार, कभी बिरासी हज़ार, कभी नब्बे हज़ार तक। लेकिन आज जिस सुशासन की बात nitish kumar करते हैं, दो लाख आपराधिक घटनाएं होती है प्रत्येक वर्ष। ये भी मैं नहीं कहता, भारत सरकार का जो एनसीआरबी का रिपोर्ट है, गृह मंत्रालय का रिपोर्ट, वही बताता है कि एक सौ पाँच प्रतिशत की आपराधिक घटनाएं बिहार में बढ़ी है। इसीलिए लोग निराश, हताश, उदास हो गए हैं कि केंद्र की मोदी सरकार भी तमाम तरह के वादे करने के बाद कहीं खड़े नहीं उतरे, चाहे युवाओं को को दो करोड़ रोज़गार और तमाम तरह के बड़े बड़े वादे किए, वो भी खरे नहीं उतरे। पंद्रह साल में nitish kumar भी जनता के उम्मीदों पर खरा नहीं उतरे। इसलिए पूरे बिहार की जनता ने मन बना लिया है कि इस बार tejashwi yadav का समर्थन देना है। Tejashwi yadav ने बिहार के सामने एक विज़न रखा है कि हम किस तरह बिहार को विकसित राज्य बनाएंगे, युवाओं को पहली कलम से, वो ये नहीं कहा कि दस लाख लोगों को रोज़गार देंगे, ये कहा है कि पहली कैबिनेट की बैठक में दस लाख युवाओं को रोज़गार देंगे। ये नहीं कि इनकी तरह की एक साल गुजर गया, पाँच साल गुजर गया, आज सात साल गुजरने जा रहा है, दो करोड़ की जगह कई करोड़ नौकरी चली गई। पहली कैबिनेट बैठक में रोज़गार देंगे और तमाम किसानों का ऋण माफ़ करेंगे, बिजली का दर कम करेंगे, बूढ़ा बीढ़ी का पेंशन बढ़ाएंगे, तमाम तरह की जो भी कमिटमेंट है किसानों के लिए, गरीबों के लिए, दलितों के लिए, आम जनता के लिए, खासकर युवाओं को उन्होंने टारगेट किया है कि युवाओं को बेरोज़गार नहीं रहने देंगे हम, कि जिस भी तरह से उद्योग कल कारखाना लगा कर हो, सरकारी नौकरी दे करके हो, तरह तरह की ट्रेनिंग दे करके हो, उसके लिए काम करेंगे, जिसकी वजह से पूरे बिहार की तमाम जाति बरादरी के लोग लोग गलतफहमी में होंगे कि कुछ कि कुछ लोग किसी दल विशेष से समर्थन करते हैं। तमाम लोग अभी हम घूम रहे हैं, हमें लगता है कि ऐसी स्थिति Tejashwi yadav के पक्ष में उमड़ पड़ी है कि एक सुनामी बिहार में है और तमाम जो चुनाव की प्रक्रिया हो रही है, लगता है ये एक औपचारिकता मात्र रह गया है। क्योंकि हमें लगता है कि जैसे नॉमिनेशन होना, वोट मांगना, नामांकन होना, रिजल्ट आना, रिजल्ट जनता ने पहले स्पष्ट शब्द में लिख दिया है बिहार में तेजस्वी भव, जिसको कहते हैं ना बिहार में तेजस्वी भव, बिहार की जनता ने लिख दिया है कि इस बार मुख्यमंत्री Tejashwi yadav होगा और पूरी जनता का अपार समर्थन Tejashwi yadav की तरफ है। लोगों का कहना है कि पंद्रह साल जब nitish kumar को दे दिया, दो बार narendra modi जी को दे दिया, तो एक बार Tejashwi yadav को देने में, देखने में क्या हर्ज है।
सर, शिक्षा व्यवस्था की अगर बात करें तो बिहार में शिक्षा व्यवस्था को राष्ट्रीय जनता दल के नेता किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, बिहार में शिक्षा व्यवस्था तो मैंने बताया कि यहाँ खिचड़ी खाली खिलाने की बात होती है, गरीब गुरबा के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर दिया गया। एक संस्था ने रिपोर्ट दिया है कि बिहार में जो सब जो जो बच्चे सातवें क्लास में पढ़ते हैं, जो बच्चे सातवें क्लास में पढ़ते हैं वो तीसरी क्लास की किताब को भी नहीं पढ़ पाते हैं। बिहार में किसी भी कॉलेज में आप चले जाइए, एक सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं है, मैं ये और और एक सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं है। तमाम लोग जिनके पास कोचिंग में जाते हैं और जो बेचारे पचा पचासी प्रतिशत अस्सी प्रतिशत लोग दलित हों, अति पिछड़े हों या जो भी समाज के हों, जो ओबीसी हों या मुस्लिम कोई हो या सामान्य वर्ग के भी हों, जो भी गरीब है वो प्राइवेट में से कोचिंग में नहीं जा सकता है, क्योंकि वहाँ दो चार पाँच हज़ार रुपया खर्च होता है हर महीने। और गरीब कहाँ से एक बच्चे पर दो चार हज़ार रुपया तो बेचारा महीना का कमाता है, मजदूरी करके, ठेला चला के, रिक्शा चला के, पान दुकान चला करके, वो सब तो कमाता है पाँच हज़ार पाँच हज़ार रुपये। तो अस्सी प्रतिशत लोग का लाइफ बर्बाद हो गया बिहार में और बिहार का भविष्य अंधकार में चला गया। उस अंधकार को दूर करने के लिए Tejashwi yadav के लालटेन पे तमाम लोगों ने भरोसा जताना शुरू कर दिया है और एक अच्छी शिक्षा व्यवस्था कैसे होगी, इस पर Tejashwi Yadav का विज़न बहुत क्लियर है, बहुत साफ है और निश्चित रूप से बिहार को देश के विकसित राज्यों की श्रेणी में कैसे लाना है, उनके पास एक स्पष्ट विज़न है, एक स्पष्ट प्लान है और जनता का समर्थन भी मिल रहा है।
भाजपा नेता नित्यानंद राय ने कहा था कि अगर बिहार में राजद की सरकार बनेगी तो 300 आतंकवादी बिहार में शरण लेंगे, क्या कहेंगे इसके बारे में?
देखिए, इस तरह का बयान यह स्पष्ट करता है कि जब भी भाजपा या एनडीए हारने लगती है तो वो इधर उधर की बात करने लगती है। जब भी भाजपा के लोग इधर उधर की बात करने लगे, पाकिस्तान, चाइना और बांग्लादेश की बात करने लगे, समझिए कि उनका नैया डूब रहा है। ठीक है, उनका नैया डूब रहा है। इसी तरह दिल्ली में जब हार रहे थे कि वो आम आदमी पार्टी से, तो वहाँ भी वो इसी तरह की बात, मतलब स्पष्ट हो गया नित्यानंद राय का बयान यह प्रमाणित करता है कि उनके पास कुछ भी बोलने को नहीं है अभी कि मुझे मौका दीजिए, क्योंकि पंद्रह साल से वो लोग हैं, जब वो हार मान चुके हैं तो इस तरह का हथकंडा कर रहे हैं, तो ये प्रमाणित करता है कि वो हार चुके हैं।
nitish kumar ने मंच से सवाल पूछा था कि 10 लाख लोगों को रोजगार देने के बाद सैलरी कहां से लाएगी राष्ट्रीय जनता दल। उसके बाद 19 लाख लोगों का रोजगार की भारतीय जनता पार्टी ने भी बात की है, उन्हीं के साथ गठबंधन में है।
हाँ, तो अब ये आश्चर्य की बात है। देखिए, पंद्रह साल से शासन इन लोगों के पास था, रोज़गार दे नहीं सके। तमाम डिपार्टमेंट, चाहे शिक्षा विभाग हो, चाहे स्वास्थ्य विभाग हो, चाहे पुलिस डिपार्टमेंट हो, तमाम डिपार्टमेंट में आधे से अधिक पद रिक्त पड़ा हुआ है। जो स्वीकृत पद होता है वो रिक्त पड़ा हुआ है, जिसकी वैकेंसी ये लोग लगातार पिछले दस दस सालों से नहीं निकाल सके। जो कहीं तो आंशिक रूप से कुछ वैकेंसी निकाला भी तो लिटिगेशन में फंसा दिया उनको, कोर्ट के चक्कर में फंसा दिया और तमाम लोगों के भविष्य के साथ, युवाओं के साथ खिलवाड़ किया और मजाक उड़ाया इन लोगों का, फॉर्म भर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, स्थगित किया जा रहा है। और आज जब Tejashwi Yadav ने स्पष्ट रूप से बताया कि हम 10 लाख लोगों को रोज़गार देंगे और कैसे देंगे वो भी बताया, तो nitish kumar कहते हैं पैसा कहाँ से लाएंगे। सुशील मोदी ने भी कहा कि पैसा कहाँ से लाएंगे, और खुद जब पैसा कहाँ से आएगा उनके समझ में नहीं आ रहा है तो फिर 19 लाख का घोषणा भी कर रहे हैं। तो दोनों बात एक दूसरे के विपरीतार्थक है। आप खुद कह रहे हैं पैसा कहाँ से लाएंगे, आप खुद कह रहे हैं 19 लाख देंगे। अगर 19 लाख आप दे सकते थे तो 9 लाख ही दे देते आप, 15 साल तो आपको मौका मिला था। इसीलिए इस सब चक्कर में जनता नहीं पड़ेगी। आप 15 साल में रोज़गार नहीं दे सके, Tejashwi Yadav रोज़गार देंगे। पहली कैबिनेट की बैठक में 10 लाख देंगे और आगे 5 साल में कितना देंगे वो कहा नहीं जा सकता है कितना देंगे, लेकिन पहली कैबिनेट बैठक में 10 लाख लोगों को रोज़गार देंगे।
आपने अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और ख़ास तौर से मैं यादव सेना जो है, जिसके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी अभी दिवेश सिंह यादव जी आए हुए हैं, उनका और उनकी पूरी टीम का, बिहार के सतीश जी और उनकी पूरी टीम का मैं धन्यवाद देता हूं कि बिहार को उन्नति पर लाने के लिए, बिहार को विकास के राह पर लाने के लिए महागठबंधन के पक्ष में लोगों को के लिए काम कर रहे हैं। इसके लिए मैं समस्तीपुर की जनता की तरफ से, जननायक कर्पूरी ठाकुर के सरजमीन की तरफ से मैं उन, उन तमाम लोगों का बहुत आभार प्रकट करते हुए आपका भी धन्यवाद देता हूँ।